नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आपने पिछले तीन चार दिनों से देखा है कि बहुत सारी वैकेंसी हमारे स्टेट लेवल में आ रही हैं। पटवारी का नोटिफिकेशन आ चुका है, एआरआई का आ चुका है। तो इसी को लेते हुए हम World Winner Academy और बीएस एकेडमी के ज्वाइंट वेंचर में आपके लिए एक बहुत अच्छा कोर्स डिजाइन हमने किया है, जिसमें हम सभी व्यापम के जो आगामी एग्जाम हैं, स्पेशली पटवारी को तो हम पूरा फोकस करेंगे और बाकी जो एग्जाम है आपके, जैसे फॉरेस्ट गार्ड का भी एग्जाम आने वाला है, है ना, बाकी जितने भी एग्जाम है, एआरआई का जो आपका एग्जाम होगा, कांस्टेबल एमपीएसआई का जो एग्जाम होगा, उसको भी फोकस करते हुए, उसको भी डिजाइन करते हुए एक बहुत अच्छा बैच हम लेके आ रहे हैं, जो कि बीएस एकेडमी का जो हमारा ऐप होगा उस पर लाइव होगा, जो कि एक दिसंबर से हम शुरू करने वाले हैं। मैं श्रीकांत नेमा उसमें आपको मैथ्स पढ़ाने वाला हूँ और मैथ्स जो भी होगा, मतलब हम केवल टारगेट पटवारी को तो हम करेंगे ही, मगर बाकी जो आपके एग्जाम होंगे व्यापम से रिलेटेड, है ना, उसमें भी आपका जो मैथ्स होगा वो बहुत काम होता है, मतलब बहुत इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट होता है और सारा ही मैथ्स हम यहाँ पे कंप्लीट करने वाले हैं। तो आज हम एक डेमो लेक्चर आपको देने वाले हैं, जिसमें छोटा सा कंसेप्ट आज हम सीखेंगे ताकि आप जान पाए कि टीचर जो भी आपको यहाँ पे पढ़ाने वाले हैं उनका कैसा पढ़ाने का तरीका होगा, इससे आप बेहतर तरीके से समझ पाएंगे। और एक दिसंबर से जो हमारा बैच होगा उसमें डेली हमारी तीन घंटे की लाइव क्लासेस होंगी, जिसका टाइम होगा चार बजे से सात बजे तक। उसके अकॉर्डिंग हम आपको सारे सब्जेक्ट का टाइमिंग और सारे सब्जेक्ट का शेड्यूल जो होगा वो आपको हम डिटेल में बताएंगे। तो आइए आज हम थोड़ा सा डेमो एक चैप्टर का देखेंगे जिसका नाम है टाइम एंड वर्क, है ना। चलिए, तो टाइम एंड वर्क आज हम शुरू करेंगे, मगर पहले थोड़ा सा हम इसका बेसिक देखते हैं कि चैप्टर में क्या चीजें मेन होती हैं जिससे हम क्वेश्चन को बहुत बेहतर और आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। चलिए, तो चैप्टर का नाम हमारा क्या है, टाइम एंड वर्क है। अब ये बात आपको देखे ही क्लियर हो रही है कि इस चैप्टर में जो मेन चीज होगा वो हमारा क्या होने वाला है, वर्क होने वाला है। तो जब हम वर्क की यदि बात करते हैं और कौन से वर्क की बात करेंगे, तो हम बात करेंगे टोटल वर्क की। तो जब हम टोटल वर्क की बात करेंगे तो इसको रिप्रेजेंट जब हम करेंगे, इसको जब हम एक्सप्रेस करेंगे तो तीन ऑप्शन हमारे पास होते हैं, है ना। पहला जो ऑप्शन होता है वो होता है परसेंट वाला, कि जब मैंने बोला कि वर्क क्या है तो आप हमेशा बोल देंगे कि जो वर्क होता है पर्सन के द्वारा वो हमेशा हंड्रेड परसेंट होगा। दूसरा जो हमारा ऑप्शन होता है वो होता है कौन सा वाला, रेशो वाला। यदि मैंने कहा कि रेशो में या फिर कहें फ्रैक्शन वाला, रेशो में जो हमारा वर्क होगा वो हमेशा क्या होगा बेटा, वन यूनिट होगा, है ना। और तीसरा जो तरीका होता है वो होता है लेट करने वाला, अज्यूम करने वाला, मानने वाला। जब भी वर्क को आप कुछ मानेंगे, कुछ अज्यूम करेंगे तो उसको हम हमेशा मानेंगे यूनिट में, है ना। तो जो भी वर्क होगा उसको हम यूनिट में मानेंगे। कैसे मानते हैं ये थोड़ी देर बाद आपको समझ में आएगी। अगली बात थोड़ा सा और समझते हैं। जैसे एक पर्सन हमारे पास ए है, है ना, वो किसी काम को मान लो पूरा कंप्लीट करता है टू डेज में।
मैंने बोला कि एक व्यक्ति ए था जिसने किसी काम को दो दिन में कंप्लीट कर दिया। अब यदि वर्क को परसेंट में आप बोलेंगे तो आपने क्या बोला कि जो भी परसेंट में वर्क होगा वो होगा सौ परसेंट। मतलब सौ परसेंट वर्क हमारा जो ए है वो दो दिनों में कर रहा है। मैं यदि आपसे ये बात पूछूँगा कि ए जो है एक दिन में कितना काम करेगा, तो आप मुझे बताइए कि पूरा काम कितना था, हंड्रेड परसेंट था, जो हो रहा था दो दिन में। और यदि हमने एक दिन का काम निकाला है, एक दिन का वर्क निकाला है, तो एक दिन में यदि काम होगा तो वो कितना होगा, तो आप बोलेंगे फिफ्टी परसेंट होगा। और ये जो फिफ्टी परसेंट होता है इसको जब वापस फ्रैक्शन में बदलेंगे तो बताइए क्या आएगा, आप बोलेंगे वन बाय टू आएगा। तो एक बात यहाँ से फिर से चलो एक एग्जांपल और लेते हैं, फिर हम फाइनल जो कंक्लूजन है वो उस पर आते हैं। बी ने कोई काम किया है मान लो फोर डेज में, बी ने काम किया वही हमारा हंड्रेड परसेंट फोर डेज में। मैंने फिर से बोला कि बी बताइए एक दिन में कितना काम करेगा, तो आप बोलेंगे एक दिन में काम करेगा कितना, यदि पूरा काम फोर डेज में हो रहा है हंड्रेड परसेंट तो दो दिन में फिफ्टी परसेंट होगा, और एक दिन में जो बी के द्वारा वर्क होगा वो होगा ट्वेंटी फाइव परसेंट। और ये जो ट्वेंटी फाइव परसेंट है इसको फिर से यदि हम फ्रैक्शन में रिप्रेजेंट करेंगे तो क्या आएगा, वन बाय फोर आएगा। तो ये दोनों ऑप्शन को थोड़ा सा गौर से देखिएगा। मैंने कहा कि ए का टोटल टाइम क्या था, आपने बोला टू डेज था। मैंने बोला ए का वन डे का वर्क क्या था, तो आपने बोला वन बाय टू था। ऐसी बी को लेके चलें तो बी ने पूरा वर्क किया है फोर डेज में और वन डे में वर्क किया है वन बाय फोर। तो आपने क्या समझा कि जो टोटल टाइम होता है उसका जो रेसिप्रोकल होता है, इनवर्स जो होता है, है ना, उसका जो अपोजिट होता है वो हमेशा होता है वन डे का वर्क। इसी बात को हम क्या लिखेंगे कि सपोज कोई पर्सन सी है जो किसी वर्क को करता है मान लो एक्स डेज में, मैंने बताया, मैंने पूछा कि वो वन डे में कितना वर्क करेगा, तो आप सीधे क्या बोल देंगे, वो करेगा वन बाय एक्स। इसका मतलब क्या जाना आपने कि जो भी टोटल टाइम होता है उसका रेसिप्रोकल जो होगा वो वन डे का वर्क होगा। इसको छोटा सा एक एग्जांपल और ले लेते हैं। एक व्यक्ति हमारा सपोज कौन है, राम है। राम ने कोई काम हमने बोला कितने डेज में किया, तो आपने बोला ट्वेंटी बाय थ्री डेज में किया। तो वन डे में कितना वर्क होगा, तो हमेशा क्या ध्यान रखेंगे, थ्री बाय ट्वेंटी। मतलब जो भी टोटल टाइम है उसका रेसिप्रोकल जो होता है, इनवर्स जो होता है, वो हमेशा वन डे का वर्क होगा। ठीक है, इस बात को ऐसा भी ध्यान रखना है आपको कि जो हमारा वन डे का वर्क है, जैसे राम का वन डे का वर्क क्या है, वन बाय टू, तो टोटल टाइम क्या है बताइए, टू डेज है। तो वन डे का वर्क का रेसिप्रोकल हमारा टोटल टाइम होता है। उम्मीद है ये बात आपको क्लियर हुई है। क्या बताया मैंने, फिर सुनिए। यदि कोई व्यक्ति पूरा काम करता है टू डेज में या थ्री डेज में या फाइव डेज में, तो जब भी वन डे का वर्क निकालना है तो क्या कर दें, जो भी टाइम है उसका रेसिप्रोकल कर देंगे, इनवर्स कर देंगे, विपरीत कर देंगे, अपोजिट कर देंगे, तो वो आ जाएगा वन बाय टू। और वन डे का अपोजिट कर देंगे तो टोटल टाइम आ जाएगा। एक बात और मैं आपको बताऊँ कि जितने ये पर्सन होते हैं ना इस क्वेश्चन में, इस चैप्टर में, उनमें क्या होता है कि वर्क हमेशा इक्वल होता है। मतलब जो वर्क ए ने किया वही वर्क कौन करेगा, बी करेगा। ठीक है, आइए एक एग्जाम्पल लेते हैं, उससे बात और आपको थोड़ी सी क्लियर होगी। देखिए, जैसे क्वेश्चन हमारा ऐसा है कि एक व्यक्ति है, दूसरा व्यक्ति बी है। ए ने किसी काम को किया तो उसने 20 दिन में कंप्लीट वर्क कर दिया। वही वर्क जब बी ने किया तो बी ने उस काम को कितने में कर दिया? आपने बोला 30 डेज में कर दिया। अब क्वेश्चन हमारा ये बनता है कि दोनों मिल जाएँ, कौन दोनों मिल जाएँ? ए प्लस बी। दोनों व्यक्ति यदि पर्सन मिलकर काम करेंगे, कंबाइन वर्क करेंगे तो कितना टाइम लगेगा, है ना? तो पहला तरीका देखिए जरा कैसा है पहला तरीका। ए का टोटल टाइम क्या है? ट्वेंटी डेज है। तो ए बताइए वन डे में कितना वर्क करेगा? आप बोलेंगे वन बाय ट्वेंटी करेगा। बी टोटल वर्क कितना लेता है करने में? थर्टी डेज लेता है। तो बी वन डे में कितना वर्क करेगा? आप बताएँगे वन बाय थर्टी करेगा। अभी बात समझी है हमने। अब वर्क करना है ए को, बी को कि दोनों को मिलकर? आप बोलेंगे दोनों को मिलकर करना है। यहाँ बीच में क्या लगेगा? प्लस लगेगा। तो यहाँ भी बीच में क्या लगाना पड़ेगा? तो ये हमने दोनों को साथ में वर्क करा दिया। मगर ध्यान रखिएगा ये वन डे का वर्क है और ये भी वन डे का वर्क है, है ना। चलिए देखते हैं आगे। चैप्टर में एलसीएम लेना बहुत जरूरी है, तो एलसीएम कैसे लेते हैं हम सब कुछ डिटेल में पढ़ेंगे। फिलहाल आपको पता होगा, शायद उम्मीद है कि एलसीएम ट्वेंटी और थर्टी का आप ले लेंगे, जो कि कितना आएगा? सिक्सटी आएगा। ट्वेंटी का डिवाइड हम देखेंगे थ्री टाइम्स हो रहा है, थ्री वन जा थ्री हो गया। थर्टी का टू टाइम्स हो गया, टू वन जा टू हो गया, तो थ्री प्लस टू कितना आया? फाइव बाई सिक्सटी। ये सिंप्लीफाई होके क्या हो रहा है? वन बाय ट्वेल्व हो रहा है। अब मुझे बताओ कि ये क्या था? ए का वन डे का वर्क। ये क्या था? बी का वन डे का वर्क। तो ये भी क्या है? वन डे का वर्क है कंबाइन, मतलब दोनों मिलकर एक दिन में कितना काम करेंगे? वन बाय ट्वेल्व। हमसे क्या बोला है? टोटल टाइम क्या बताना है। और ये जस्ट अभी हम पिछला चैप्टर मतलब पिछला कंसेप्ट सीख के आए हैं कि जो हमारा वन डे का वर्क होता है उसका रेसिप्रोकल होता है टोटल टाइम। तो वन डे का यदि वन बाय ट्वेल्व है तो पूरा वर्क होगा कितने डेज का? ट्वेल्व डेज का। ठीक है इतनी बात। तो ये बेसिक तरीका है, पहला तरीका है जो आपको अक्सर हर बुक में दिखेगा। हमें सेकंड और थर्ड पे काम करना है। इसी क्वेश्चन को सॉल्व करने का मैं आपको सेकंड तरीका बताता हूँ, ध्यान से देखिए। और फिर थर्ड तरीका भी देखेंगे हम, ध्यान से देखिएगा। <clears throat> क्वेश्चन क्या था हमारा? सेम क्वेश्चन लेते हैं। ए वर्क करता है कितने डेज में? ट्वेंटी डेज में। बी वही वर्क करता है कितने डेज में? थर्टी डेज में। मैंने आपको अभी बताया था कि जो भी पर्सन हमारे होते हैं, चाहे वो दो हो, तीन हो, चार हो, पांच हो, उनके द्वारा जो वर्क होता है ना वो हमेशा सेम होता है। तो ए ने ट्वेंटी डेज लिया है, बी ने थर्टी डेज लिया है। अब एक बात ये बताना कि आप क्या बोल रहे हैं अभी तक कि ए ने कोई काम किया, तो मैं ये बोल रहा हूं कि कौन सा काम किया, उस वर्क को हमें सामने लाना है, उस वर्क को हमें एक्सप्रेस करना है, उस वर्क को हमें सामने लेके आना है। तो कुछ नहीं करते, जब भी आप टोटल वर्क को कुछ लोगे ना तो हमेशा क्या करो, इनका क्या ले लो आप, एलसीएम ले लो। क्या ले लो? जो भी टाइम आपको दिया है ट्वेंटी थर्टी, इनका क्या ले लें बेटा, एलसीएम ले लें। जो बात मैंने आपको यहाँ पे देखिए बताई थी कि हम लेट करेंगे वर्क को, और लेट कैसे करेंगे, यूनिट में करेंगे। तो लेट मतलब अज्यूम करेंगे, और कैसे करना है अज्यूम, तो आपको क्या ले लेना है, एलसीएम लेना है। किनका, जो टाइम ऊपर दिया है। तो ट्वेंटी थर्टी का एलसीएम क्या आया, सिक्सटी यूनिट आया। तो अब हम ये नहीं बोलेंगे कि ए ने कोई काम किया, अब हम बोलेंगे ए ने सिक्सटी यूनिट काम किया और बी ने भी कितना काम किया? सिक्सटी यूनिट काम किया। अब इसके बाद हम क्या निकालते हैं? स्पीड निकालते हैं। इसी को हम बोलते हैं इफिशियंसी, इसी को हिंदी में बोलते हैं कार्य क्षमता या फिर दक्षता। अब ये होती क्या चीज है, इसको थोड़ा सा मीनिंग वाइज थोड़ा सा सिस्टमेटिक समझते हैं। तो इफिशियंसी जो होता है उसका मतलब होता है एक दिन में किया गया काम का हिस्सा। ए ने बताइए कितना काम किया? साठ यूनिट किया। कितने दिन में किया? बीस दिन में। मुझे की क्या चाहिए? इफिशियंसी चाहिए। इफिशियंसी मतलब कार्य क्षमता होती है। इसका मतलब क्या हुआ? एक दिन में ए द्वारा किया गया काम का हिस्सा, काम का पार्ट, वही इफिशियंसी होता है। तो यदि ए साठ यूनिट काम करता है बीस दिन में, तो एक दिन में कितना करेगा? तो आप बोलेंगे तीन यूनिट पर डे करेगा। तीन यूनिट, ये किसका टाइम आया? ए का टाइम आया। अब फिर से मैंने बोला कि बी उस काम को कितने दिन में कर रहा है? तीस दिन में कर रहा है। कितना काम कर रहा है? साठ यूनिट का। तो बी की जब आप इफिशियंसी निकालेंगे तो क्या आएगी बताइए? साठ यूनिट तीस दिन में। तो बी की जो इफिशियंसी आएगी वो क्या आएगी? दो यूनिट पर डे। दो यूनिट। इतना समझ में आया आपको? अब बोला क्या है क्वेश्चन में हमसे कि दोनों यदि मिल जाएँगे, कौन दोनों? ए प्लस बी, तो वही काम कितने दिन में होगा? तो काम कितना है? साठ यूनिट है। किसको करना है? ए और बी को करना है। तो ए कितना करेगा? तीन करेगा। बी कितना करेगा? दो करेगा। दोनों मिल जाएँगे तो कितना करेंगे? पांच करेंगे। तो एक दिन में यदि पांच यूनिट काम हो रहा है और साठ यूनिट करना है तो समय कितना लगेगा? तो आपको बारह दिन लगेगा। बहुत बेसिक सा सिंपल से क्वेश्चन से हम कंसेप्ट समझना चाह रहे हैं, तो ये एक तरीका हमारा होता है। अब देखिए जरा, इसी क्वेश्चन को यदि हम थर्ड वाले तरीके से सॉल्व करें, हालांकि तरीका थर्ड नहीं बोलेंगे, क्या बता रहा हूं मैं बात समझिएगा। यहां एक बात बताइए, ये टाइम दिया था तो पहले आपने क्या निकाला? टोटल वर्क निकाला, फिर आपने क्या निकाली? इफिशियंसी निकाली। अब ये जो सीक्वेंस था ना, उसको हम थोड़ा सा उल्टा कर रहे हैं। मतलब मैं अब बोल रहा हूं कि पहले हम यदि इफिशियंसी निकाल सकते हैं क्या, और बाद में क्या निकाल सकते हैं? टाइम निकाल सकते हैं। बिल्कुल निकाल सकते हैं। कैसे देखिए जरा अच्छे से। ए का टाइम क्या दिया था आपको? ट्वेंटी डेज। बी का टाइम क्या दिया था आपको? तो आप बोलेंगे थर्टी डेज दिया था। मैंने क्या बोला कि यहां हमने टोटल वर्क निकाला था एलसीएम लेके, फिर हमने क्या निकाला था? इफिशियंसी निकाला था। अब कई क्वेश्चन ऐसे आपके सामने आ सकते हैं जिसमें एलसीएम लेने में दिक्कत आ रही है, एलसीएम लेना टफ हो रहा है, तो फिर आप ये तरीका अप्लाई करेंगे जो मैं अब बता रहा हूं। क्या तरीका है, ध्यान से देखिए। हम इसमें क्या करेंगे कि पहले क्या निकालेंगे, हम पहले निकालेंगे इफिशियंसी। इसमें हमने पहले क्या निकाला, पहले हमने इसमें टाइम निकाला, मगर यहां हम पहले निकालेंगे इफिशियंसी। कैसे निकालेंगे ध्यान से देखना। ए का टाइम क्या दिया था? ट्वेंटी डेज। बी का टाइम क्या दिया था? थर्टी डेज दिया था। मैं आपसे बोलूं कि थोड़ा सा ये बताओ कि रेशो आपने थोड़ा पढ़ा होगा, है ना, रेशो आपको निकालते आता होगा। तो यदि मैं कहूं कि ए और बी के टाइम का रेशो बताओ तो क्या बनेगा रेशो? आप बोलेंगे टू रेशो थ्री बनेगा। ये जो रेशो बना वो ए और बी के किसका रेशो बना? टाइम का रेशो बना। तो ध्यान रखिएगा कि जो रेशो किसका होता है? टाइम का होता है। किसका होता है? जो रेशो हमेशा टाइम का होता है उसका जस्ट अपोजिट ही होता है इफिशियंसी का रेशो। तो जो इफिशियंसी का रेशो बनेगा वो यहाँ पे क्या बन जाएगा? थ्री रेशो टू बन जाएगा। ये किसका रेशो आया? इफिशियंसी का।
क्या बोला मैंने, फिर सुनिएगा, अभी प्रूफ करके मैं बता रहा हूं कि ऐसा कैसे आता है, बस सुनते जाओ कि जो रेशो हमारा टाइम का बनेगा टू रेशो थ्री बना, उसका अपोजिट जो होता है वो होता है किसका रेशो, इफिशियंसी का। अपोजिट करने का ये तरीका शॉर्टकट है, बेसिक क्या होता है वो भी मैं समझा देता हूं, है ना, देखिएगा अभी। तो टू थ्री का अपोजिट क्या हो गया, थ्री टू हो गया। अपोजिट एक्चुअल में ऐसा होता है, थोड़ा सा देख ही लिया आप, ये किसका रेशो था, ये रेशो हमारा था किसका, टाइम का। तो जब मैंने बोला कि इफिशियंसी का रेशो बता दो मुझे, तो अपोजिट करने का शॉर्टकट ये होता है जो आप दो तीन चार हर नंबर में अप्लाई कर सकते हैं। तो ये तीन क्या हो जाता है, यहाँ पे मल्टीपल में चला जाता है और दो यहाँ चला जाता है। तो जब दो ही नंबर होते हैं ना, तो हम ये स्टेप गायब करके ये तीन को यहाँ लिख देते हैं और दो को यहाँ लिख देते हैं, ये शॉर्टकट हम अप्लाई कर लेते हैं। मगर तीन होंगे ना, तीन चार पांच कितने भी नंबर, तो ये तरीका बेसिक होता है, ठीक है। तो आपने क्या बोला कि ये हमारे पास रेशो आ गया इफिशियंसी का। अब बताइए इफिशियंसी आ गया, अब मुझे क्या निकालना है, टोटल वर्क निकालना है। तो जब हम टोटल वर्क निकालेंगे तो क्या तरीका होगा सुनिएगा, कि यदि मुझे किसी पर्सन की क्या पता है, इफिशियंसी, दक्षता, काम करने का एक दिन का पार्ट यदि पता है, तो उसमें किसका इंटू कर दो आप, टाइम का। तो जब भी हम इफिशियंसी में मल्टीपल करते हैं टाइम का, तो क्या आएगा, टोटल वर्क आएगा। क्या आएगा, देखो चेक करके देखते हैं। तीन इफिशियंसी एक ही है, एक का टाइम क्या है, बीस दिन। टाइम कौन सा लेना है, एक्चुअल वाला, रेशो वाला नहीं। टाइम हमेशा कौन सा लेना है, एक्चुअल वाला। तो बताओ तीन में यदि गुणा करेंगे बीस का, तो भी यहां से क्या निकल के आया, साठ यूनिट निकल के आया क्या, बिल्कुल निकल के आया। तो ये भी क्या है, टोटल वर्क है। बी की इफिशियंसी उठाएंगे आप, दो इंटू तीस करेंगे तो भी क्या आएगा, दो इंटू तीस करेंगे तो भी साठ आएगा, ये भी करेंगे तो भी साठ आएगा। तो हर कंडीशन में टोटल वर्क आप निकाल सकते हैं। इफिशियंसी में टाइम का मल्टीपल कर दो, टोटल वर्क आ जाता है, ठीक है। अब क्वेश्चन क्या था कि दोनों मिलकर उस काम को कितने दिन में करेंगे। तो काम था साठ यूनिट का, कराना दोनों को मिलके था, दोनों मिल जाएंगे पांच होगा, समय लगेगा बारह दिन, ठीक, इतनी बात। अब एक बात मैं यहां पे ये समझा देता हूं आपको, क्या समझा रहा हूं मैं, ध्यान सुनिएगा, कि जो हमने सीखा, जो मैंने अभी बताया, क्या बताया कि जो रेशो टाइम का है उसका अपोजिट इफिशियंसी होता है। तो ये कैसे आता है, कहां से आता है, थोड़ा सा देख लीजिए, देखिए जरा ध्यान से देखिएगा। अभी मैंने बोला कि टाइम का जो अपोजिट होता है ना, वो होता है किसका रेशो, इफिशियंसी का। इस बात को ऐसा भी बोल सकते हैं कि जो रेशो इफिशियंसी का है, जो रेशो किसका है, उसका अपोजिट क्या होता है, टाइम का रेशो होता है। मतलब ये दोनों एक दूसरे के रेसिप्रोकल होते हैं, अपोजिट होते हैं। देखिए एक पर्सन हमारा ए है और एक पर्सन हमारा बी है। ए को हमने क्या बोला कि आप एक काम करो, ए की स्पीड हमने पता की तो आपको क्या पता चला कि ए की जो स्पीड है वो 20 किलोमीटर पर आवर है। अब ये स्पीड को कंफ्यूज मत हो जाना, स्पीड ही क्या होती है, इफिशियंसी होती है। स्पीड बोले इफिशियंसी बोले, दोनों का मतलब सेम है, है ना। कार्यकुशलता, कार्यक्षमता, दक्षता एक ही बात है। तो ए की स्पीड क्या है, 20 किलोमीटर पर आवर। बी की स्पीड क्या है, 25 किलोमीटर पर आवर। तो ये बताइए मुझे, ये दोनों की क्या है हमारे पास, स्पीड है। इनका यदि हम रेशो निकालें, क्या निकालें, इनका रेशो निकालें, तो रेशो क्या बनेगा, तो बताओ ये किसका रेशो बना, इफिशियंसी का रेशो बना। और आपने अभी थोड़ी देर पहले बोला है कि जो रेशो किसका है? इफिशियंसी का, उसका अपोजिट टाइम होता है। ये बात प्रूफ करके बताओ, देखें प्रूफ करके आता है कि नहीं आता। ये तब होता है मगर जब दोनों व्यक्ति के द्वारा वर्क क्या होता है? सेम होता है। वर्क क्या होता है? ये बात ध्यान रखिएगा, वर्क सेम होना जरूरी है। तो एक काम करते हैं अपन, ये क्या दी है की स्पीड, ये क्या दी है बी की स्पीड। स्पीड मतलब ए एक घंटे में 20 किलोमीटर दौड़ता है, बी 25 किलोमीटर दौड़ता है, तो दोनों को बराबर बराबर दौड़वा देते हैं। दोनों को एक काम करते हैं अपन, दोनों को 100 किलोमीटर हम बोलते हैं कि दोनों को 100-100 किलोमीटर दौड़ना है, ए को भी 100, बी को भी 100, मतलब वर्क सेम हो गया। अब ए एक घंटे में कितना दौड़ता है? 20 किलोमीटर, दौड़ना कितना है? 100 किलोमीटर। तो बताइए ए को कितना टाइम लगेगा? तो 100 में 20 का डिवाइड करेंगे तो ए को 5 घंटे लगेंगे क्या? तो ए का टाइम आपने निकाला कितना? ए का टाइम आपने निकाल दिया 5 घंटे, निकाल दिया। बी को भी कितना दौड़ना है? 100 किलोमीटर। बी की स्पीड क्या है? 25, तो बी को कितना टाइम लगेगा? 4 घंटे लगेंगे। तो बताइए बी का टाइम आया कि नहीं आया 4 घंटे? यदि हम इसका रेशो देखेंगे तो ये 4 5 था, ये 4 इधर आया, 5 इधर आया, इसी को बोलते हैं अपोजिट करना। तो ये बात यहाँ से प्रूफ होती है कि जब दो पर्सन के द्वारा, दो या दो से ज्यादा भी हो सकते हैं, मिनिमम दो होने चाहिए, दो पर्सन के द्वारा यदि वर्क क्या है? सेम है, तो जो रेशो इफिशियंसी का उसका अपोजिट टाइम होता है, जो रेशो टाइम का उसका अपोजिट इफिशियंसी होता है, मतलब दोनों ही एक दूसरे के क्या होते हैं? रेसिप्रोकल होते हैं, ठीक है। और ये बात ध्यान रखिएगा जो मैंने अभी बताई थी कि जब भी आपको टोटल वर्क निकालना है किसके थ्रू? इफिशियंसी के थ्रू, तो इफिशियंसी में किसका इंटू कर देना? टाइम का। इसको थोड़ा सा आगे पीछे करके और देख लेते हैं। जब भी मुझे इफिशियंसी निकालना है तो इफिशियंसी कैसे निकालेंगे? टोटल वर्क में किसका डिवाइड करके? टाइम का। ये बात भी आपने देखी थी। और यदि आपको किसी का टाइम निकालना है तो जो भी वर्क हमें कराना है, है ना, टोटल हो सकता है, रिमेनिंग भी हो सकता है, कुछ कम भी ज्यादा भी हो सकता है, तो जो भी वर्क हमारा होगा उसमें डिवाइड हमेशा किसका कर देते हैं? इफिशियंसी का। इससे टाइम निकल जाता है। ये तीन बातें आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। इतनी बात उम्मीद है कि जो कंसेप्ट मैंने आपको अभी बताया वो आपके समझ में आ गया है, ठीक है। एक दो एग्जाम्पल हम देख लेते हैं, उससे थोड़ी सी बात और समझ में आ जाएगी आपको। चलिए एग्जाम्पल पे आते हैं। टाइम एंड वर्क आज हमें शुरू करना है और चैप्टर का पहला क्वेश्चन देखिए क्या है, जरा रीड करिएगा। ए तथा बी एक साथ किसी काम को 40 दिनों में करते हैं। इससे पहले एक काम करते हैं, ये वाला लेते हैं पहले हम। देखिए ए किसी कार्य को कितने में करता है, आप क्वेश्चन को एक बार रीड कर सकते हैं, अच्छे से देख सकते हैं, आपके सामने क्वेश्चन लिखा है। ए किसी काम को करता है 50% भाग को 16 दिनों में करता है। ए ने कितना काम किया? 16 दिन में किया, कितना मगर ध्यान रखिएगा 50%। बी उसी काम का 1/4 कितने दिन में करता है? 24 दिन में करता है। एक साथ काम करते हुए वे तीन चौथाई काम कितने दिन में करेंगे, देखिएगा आप जरा ध्यान से देखिएगा। अब एक बात बताओ मुझे कि ए ने जो काम किया है वो कितना किया बेटा? 50% किया, और बी ने कितना काम किया? 1/4 किया।
तो मुझे बताओ कि जो कंसेप्ट अभी अभी आपने सीखा था, क्या वो यहाँ लग जाएगा? नहीं लगेगा। क्यों नहीं लगेगा? क्योंकि ए ने काम कितना किया? फिफ्टी परसेंट। और बी ने कितना काम किया? वन फोर्थ मतलब कितना होता है? ट्वेंटी फाइव परसेंट होता है। तो जब तक वर्क बराबर नहीं होगा तब तक कंसेप्ट नहीं लगेगा। तो हमारा मकसद क्या है? वर्क को बराबर करना। अब हम एक काम करते हैं, वर्क को बराबर कर लेते हैं। ए ने बताइए कितना काम किया? फिफ्टी परसेंट काम किया सोलह दिन में, है ना? ए ने फिफ्टी परसेंट काम किया है सोलह दिन में और बी ने पच्चीस परसेंट काम कितने में किया है? चौबीस दिन में किया है। इसके कई तरीके हैं, वैसे शॉर्ट तरीका भी है, मगर अभी मैं फिलहाल बेसिक से आपको बता रहा हूँ। तो हम यदि बोलेंगे फिफ्टी परसेंट, फिफ्टी परसेंट वर्क कितने दिन में हो रहा है? सोलह दिन में हो रहा है। तो बताइए सौ परसेंट ये कितने दिन में करेगा? पचास का डबल सौ है तो सोलह का डबल क्या हो जाएगा? थर्टी टू डेज। मतलब ए को पूरा काम करने में समय बत्तीस दिन लगेगा। बी बताइए कितना काम कर रहा है? पच्चीस परसेंट कितने दिन में? बी पच्चीस परसेंट काम चौबीस दिन में कर रहा है, तो सौ परसेंट कितने दिन में करेगा? तो पच्चीस परसेंट यदि चौबीस दिन में, तो पच्चीस का सौ कितना गुना है? चार गुना। तो चौबीस का भी चार गुना क्या हो जाएगा? तो बी का टाइम कितना आ जाएगा? ये का टाइम था, क्या जाएगा? नाइन्टी सिक्स डेज, है ना? ट्वेंटी फोर का फोर टाइम्स कर दिया। ठीक इतनी बात। अब आप में से एक बच्चा ये सोच रहा होगा कि यार यहाँ तो फिफ्टी था, वहां ट्वेंटी फाइव था, तो आपने सौ बना लिया आसानी से। मगर और कुछ होता तो क्या करते थे, थोड़ी सी बात में समझा देता हूं आपको, है ना, थोड़ा सा देखिएगा। यदि और कुछ होता मान लो हमारे पास, देखिएगा, है ना, जैसे मान लो और कुछ होता, जैसे मैंने बोला, थोड़ा सा यहाँ पे समझा देता हूं मैं। ए ने मान लो कितना परसेंट काम किया? थर्टी फाइव परसेंट काम किया। ऐसा होता मान लो एक एग्जाम्पल के थ्रू लेते हैं। ए ने थर्टी फाइव परसेंट काम किया कितने दिनों में? ए ने थर्टी फाइव परसेंट काम किया मान लो फोर्टीन डेज में। तो पूरा काम कैसे निकालोगे? तो देखो कैसे करते हैं। क्या करा करो, ये जो परसेंट है ना, इसको फ्रैक्शन में बदलो। तो पैंतीस परसेंट को जब फ्रैक्शन में बदलेंगे तो क्या आएगा? तो आप बोलेंगे पैंतीस परसेंट हटेगा, बटे में सौ चला जाएगा। ये कितना होता है? पांच से कटेगा सात बार, ये कटेगा बीस बार। तो ध्यान ये रखिएगा कि जब आप परसेंट को फ्रैक्शन में लिखते हो तो डिनोमिनेटर हमेशा टोटल को रिप्रेजेंट करता है। मतलब टोटल काम के यहाँ पे कितनी यूनिट हैं? बीस यूनिट हैं। और ऊपर वाला पार्ट जो है ना, वो कवर किया गया वर्क, हो चुका वाला काम होता है। इसका मतलब ए ने सात यूनिट काम किया है चौदह दिन में, तो सात यूनिट चौदह दिन में, मतलब एक यूनिट दो दिन में, तो बीस यूनिट चालीस दिन में। इससे आप कोई भी वाला thirty five, twenty five, forty five जो भी है उसको आसानी से निकाल सकते हो। फिर से देखिए, पैंतीस परसेंट को क्या लिखा आपने? सात बटे बीस। बीस का टोटल वर्क है सात हो चुका है और सात यूनिट कितने दिन में हो चुका है? चौदह दिन में। तो सात यूनिट चौदह दिन में, एक यूनिट दो दिन में, तो बीस यूनिट बीस इंटू दो मतलब कितने दिन आएगा? चालीस दिन आएगा। ठीक है इतनी बात। यहाँ तो आसान था तो इजीली सॉल्व हो गया। अब इस बात को देखो, हम क्वेश्चन को आगे बढ़ाते हैं। मुझे एक बात बताओ, ये बत्तीस और छियानवे आ गया, यदि हम रेशो निकालें टाइम का, तो बत्तीस एकम बत्तीस होता है, बत्तीस या छियानवे होता है। ये टाइम का रेशो आया। इफिशियंसी का रेशो क्या आएगा? तो आप बोलेंगे थ्री रेशो वन आएगा।
ये इफिशियंसी का रेशो आ गया। टोटल वर्क निकाल लें यहाँ पे हम फटाफट, टोटल वर्क निकाल लो। कैसे? इफिशियंसी में, कार्य क्षमता में किसका इंटू कर दो? समय का, टाइम का। इफिशियंसी किसी भी व्यक्ति को उठा लो आप, है ना, किसी की भी। तो बताइए एक इफिशियंसी क्या है? तीन है। एक का टाइम एक्चुअल वाला लेंगे हम बत्तीस, है ना, तो टोटल वर्क कितना आ गया? 96 आ गया। इतना समझ में आ गया। ये हमारा कौन सा वर्क है? टोटल वर्क है। क्या हमें टोटल वर्क कराना है? नहीं, हमें काम कराना है 75 परसेंट। तो इसका हम कितना परसेंट निकालेंगे पहले? 75 मतलब तीन बटे चार होता है, तो छियानवे का तीन बटे चार जो होगा ना वो आएगा 72 यूनिट। और ये काम किसे कराना है? तो आप बोलेंगे दोनों को मिलके कराना है। तो तीन ए करेगा, बी करेगा एक, तो तीन और एक चार का डिवाइड कर दो। टाइम कैसे निकलता है? इफिशियंसी में, सॉरी टोटल वर्क में इफिशियंसी का डिवाइड करके। तो टोटल टाइम कितना आ गया? 18 डेज, 18 हमारा टोटल टाइम आ जाएगा 75 परसेंट वर्क का। ठीक है, और भी कई तरीके हैं इस क्वेश्चन के, मगर अभी मैं बेसिक आपको थोड़ा सा बताने की कोशिश कर रहा हूं, तो ये तरीका हमारे लिए बेस्ट होगा। चलो एक बता ही देता हूं मैं, ना, एक तरीका और हम देख लेते हैं इसी क्वेश्चन को सॉल्व करने का। देखिएगा, ध्यान से देखिएगा। ये चाहे तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, बाकी आपने देख लिया है क्वेश्चन, है ना। फिर से हम इसी क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, मिटा दें इसको। देखिए जरा, देखिएगा क्वेश्चन क्या था। ए ने काम कितने दिन में किया? पचास परसेंट काम ए ने किया है, कितने दिन में? सोलह दिन में। और बी ने कितना काम किया बताइए? वन फोर्थ कितने दिन में? चौबीस दिन में, है ना। देखिए तो ए ने बताओ पचास परसेंट काम यदि सोलह दिन में किया और बी ने चौबीस दिन में किया, तो ऐसा क्वेश्चन, ये जो तरीका मैं बता रहा हूं ये तब अप्लाई कर रहे होंगे जब हम टाइम को इक्वल कर पाए। ए ने बताइए काम कितना किया, पचास परसेंट कितने दिन में? सोलह दिन में। तो ए का यदि हम सोलह को क्या बना लें, ट्वेंटी फोर बनाएं, तो बताओ मुझे कि सोलह काम हो रहा है पचास दिन में, सोलह दिनों में पचास परसेंट हो रहा है, तो पच्चीस परसेंट काम कितने में होगा? आठ दिन में। मुझे क्या बोला था मैंने, मुझे ए को क्या बनाना है, ट्वेंटी फोर बनाना है, तो आठ का कितना गुना है ट्वेंटी फोर, तीन गुना, तो पच्चीस का तीन गुना क्या होगा? आ रही बात में। ए ने पचास परसेंट काम सोलह दिन में किया, बी ने वन फोर्थ काम किया है चौबीस दिन में, तो ये चौबीस था, इसको भी चौबीस बना रहे हैं, है ना। तो चौबीस बनाने के लिए आपने क्या देखा कि ये हो गया सेवेंटी फाइव परसेंट, पचास का डेढ़ गुना, ये सोलह का डेढ़ गुना चौबीस हो गया। मतलब ए पचहत्तर परसेंट काम उसी क्षमता से चौबीस दिन में कर देगा, और बी क्या करेगा, पच्चीस परसेंट काम कितने में कर रहा है, वो तो चौबीस दिन ले ही रहा था, क्वेश्चन में दिया था। अब सोचिए जरा, थोड़ा सा बताइएगा मुझे कि चौबीस दिन ए भी कर रहा है काम, चौबीस दिन बी भी काम कर रहा है, अलग अलग कर रहे हैं दोनों। चौबीस दिन में ए कितना कर रहा है, पचहत्तर परसेंट, उसी चौबीस दिन में बी कितना कर रहा है, उसी चौबीस दिन में, अलग से नहीं, उसी चौबीस दिन में बी कर रहा है पच्चीस परसेंट। तो यदि दोनों को मिला दोगे तो चौबीस दिन काम ए ने भी किया, चौबीस दिन काम तो इसने पचहत्तर किया, इसने पच्चीस किया, तो क्या काम हंड्रेड परसेंट हुआ, बिल्कुल हुआ। तो यदि वो ये बोलता है ना कि दोनों मिलके पूरा काम कितने दिन में करेंगे, तो आपका आंसर ये रहा चौबीस दिन। आई बात समझ में? मगर क्या काम हमें पूरा कराना है? नहीं, हमें कराना है तीन चौथाई। कितना कराना है? तो इसका तीन चौथाई कर दो, इसका भी तीन चौथाई कर दो, तो चार से कितनी बार कट जाएगा? छह बार, और छह तिया अठारह, जो हमारा आंसर बेसिक से भी आया था। उम्मीद है बात आपको ये समझ में आई है, ठीक है। चलिए एक क्वेश्चन और ले लेते हैं अपन, ध्यान से देखिएगा, है ना, एक क्वेश्चन और ले लेते हैं, एक क्वेश्चन और लेते हैं अपन, ध्यान से देखिएगा। ये देखिए, चलो ये वाला ले लेते हैं, हाँ ठीक है, देखिए जरा, राम और श्याम क्रमशः छह दिनों और पंद्रह दिनों में पूरा काम करते हैं। उन्होंने मिलकर चार दिन तक काम किया और उसके बाद राम काम छोड़कर चला गया। शेष बचे काम को श्याम अकेला कितने दिन में करेगा? तो सबसे पहले बताइए राम का टाइम क्या दिया आपको? राम का टाइम आपको दिया है, देखिए राम का टाइम आपको दिया है छह दिन और श्याम का टाइम जो आपको दिया है वो क्या दिया है? पंद्रह दिन। ठीक, इतनी बात दोनों का टाइम हमको दिया है। अब बताओ ये छह पंद्रह का यदि आप एलसीएम लेना चाहते हैं तो फटाफट एलसीएम ले लो, नहीं तो आप टाइम का रेशो बनाओ, उसका अपोजिट एफिशिएंसी आ जाएगा, मल्टीपल करेंगे टोटल वर्क आ जाएगा। मगर जब डाटा इजी है तो सीधे एलसीएम ले लो, तो एलसीएम कितना आएगा? तीस यूनिट आएगा। अब बताइए एफिशिएंसी निकाल लेंगे? हाँ निकाल लेंगे। कैसे? एक दिन में काम का हिस्सा, तो ए ने कितना काम किया? तीस यूनिट। कितने दिन में? छह दिन में। तो एक ही एफिशिएंसी क्या आ गई बताइए? पांच यूनिट पर डे, पांच यूनिट पर डे। बी की यदि हम बात करें तो बी ने तीस यूनिट काम किया पंद्रह दिन में, तो बी की एफिशिएंसी क्या आ गई? दो यूनिट पर डे। अब क्वेश्चन में जैसा जैसा बोलेगा वैसा वैसा करते जाओ, क्वेश्चन ही सब बताता है क्या करना है हमें। क्वेश्चन में क्या बोला देखिए, दोनों ने मिलकर काम शुरू किया, चार दिन के बाद क्या हुआ? राम ने काम छोड़ दिया। तो पहले चार दिन तक तो राम और श्याम को कराएंगे, ये राम है और ये श्याम है, है ना, ए बी नहीं है। तो राम और श्याम चार दिन तक काम करेंगे, ये कितना करेगा? एक दिन में पांच, ये करेगा दो, तो एक दिन में दोनों मिलकर सात करेंगे। और चार दिन तक करोगे तो सात इंटू चार कितना हो गया? तो अट्ठाईस यूनिट काम हो चुका है, अट्ठाईस यूनिट काम हो चुका है, कितने में से? तीस में से। तो यदि मैं कहूं कि रिमेनिंग वर्क कितना बचा, यहाँ पे बात करें रिमेनिंग वर्क की, तो कितना बचा है? दो यूनिट हमारा रिमेनिंग वर्क बचा है। और राम ने काम तो छोड़ दिया, ये राम चला गया, कौन बचा है? श्याम करेगा। टाइम कैसे निकलता है? जो भी वर्क करना है, दो यूनिट वर्क करना है और इफिशियंसी का डिवाइड कर दो। तो श्याम की इफिशियंसी क्या है यहाँ पे आप देख रहे हैं, श्याम की इफिशियंसी दो ही है, तो दो बटे दो मतलब कितना दिन? एक दिन। एक दिन में क्या काम होगा? ये आपसे पूछा कि श्याम अकेले कितने दिन में पूरा काम करेगा। रिमेनिंग है वहां पे एक्चुअल में, रिमेनिंग वर्क कितने दिन में करेगा, शेष बचे हुए काम को श्याम कितने दिन में करेगा। देखिए यहाँ पे लिखा है शेष, तो आंसर हमारा क्या आएगा? वन डे आएगा।
तो उम्मीद है कि दो एग्जाम्पल जो मैंने अभी आपको समझाए हैं वो आपको थोड़े से क्लियर हुए हैं, है ना। बाकी चैप्टर पूरा डिटेल में पढ़ेंगे, चैप्टर बड़ा होता है, बहुत अच्छे से आप इतने समय में नहीं समझ पाएँगे, फिर भी कोशिश हमारी ये थी कि आपको हम थोड़ा सा तरीका बता पाएँ कि हमारे जो भी टीचर होंगे वो कैसा पढ़ाते हैं। चलिए मिलते हैं जब भी हमारा बैच चालू होता है, बढ़िया बाकायदा तैयारी करते हैं अच्छे से और मेहनत करेंगे हम ताकि हम अच्छे से सिलेक्शन ले पाएँ। बहुत सारी वैकेंसी लगातार आने वाली हैं, है ना, वैकेंसी कम है नहीं, बस ज़रूरत है हमारी एक मेहनत की, और सही लगन से मेहनत यदि हम करेंगे तो डेफिनेटली बहुत समय है, तीन महीने बहुत पर्याप्त समय होता है। आप यदि लगन से, जुनून से, जज्बे के साथ मेहनत करोगे तो हो सकता है, और अच्छी तैयारी हम करेंगे ही, बिल्कुल सौ परसेंट हम देंगे, सौ परसेंट आप तैयारी करेंगे, तो हो सकता है कि जो हमने सोचा है कि हमें पटवारी बनना है या कोई भी सिलेक्शन एग्जाम लेना है, गवर्नमेंट जॉब चाहिए, वो आपकी फुलफिल हो जाएगी। चलिए मिलते हैं बिल्कुल नए जोश नए जुनून के साथ। Thank you.